नमस्कार दोस्तों, CoachUp Edu एक बार फिर से आपका स्वागत करता है। हम वापस आ चुके हैं अपने इकोनॉमी सीरीज के साथ। तो उम्मीद करता हूँ आज तक आपने बहुत कुछ सीख लिया होगा मैथ्स में और इकोनॉमी में कुछ कुछ तो आपको बेसिक कम से कम क्लियर हो गया होगा। तो चलिए आज अपन जो पढ़ने वाले वो आपको बता देता हूँ। आज अपन पढ़ेंगे फाइनेंशियल इंक्लूजन के बारे में, ठीक है। फाइनेंशियल इंक्लूजन क्या होता है वो सब सब जानेंगे अपन, ठीक है। तो अपन चालू करते हैं। अपना जो टॉपिक है आज का वो है फाइनेंशियल इंक्लूजन। फाइनेंशियल इंक्लूजन है टॉपिक बहुत ज्यादा जरूरी है और इसको समझना भी उतना ही ज्यादा जरूरी हो जाता है, ठीक है। आप समझिए इसको क्या चीज होती है ये, ठीक है। ये हमारे ऊपर हो जाती है गवर्नमेंट, ठीक है। गवर्नमेंट, गवर्नमेंट मतलब समझ लीजिए आप इसको मोदी जी, फिलहाल के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट है भाई हमारी, तो ये हो जाते हैं हमारे मोदी जी। तो मोदी जी यानी कि गवर्नमेंट के पास जो जितना सारा पैसा आता है वो हर एक गाँव के या हर एक शहर के आखिरी आदमी तक पहुँचे। आखिरी आदमी तक को पहुंचाना मतलब देश का जो सबसे आखिरी जो यूनिट होता है वहाँ तक अपना पैसा को पहुंचाना, सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम्स के थ्रू वहाँ तक पैसे पहुंचाना, इसी को अपन कहते हैं फाइनेंशियल इंक्लूजन। होता क्या है कि गवर्नमेंट जैसे बहुत सारी स्कीम्स निकालती है, मान लीजिए एक तो मनरेगा ही निकाल देती है। चलिए मनरेगा की बात करते हैं अपन। मनरेगा की यदि अपन बात करेंगे, मनरेगा का फुल फॉर्म क्या होता है? Mahatma Gandhi national rural employment guarantee guarantee योजना रहती है वो एक तरीके से मनरेगा, ठीक है, गारंटी एक्ट, ठीक। कब आया था ये, कब आया था ये अगर पूछा जाएगा तो ये आया था 2005 में, ठीक है। इसके अंदर क्या क्या चीजें होती है पहले वो समझ लीजिए आप। इसके अंदर क्या होता है, सबसे पहला पॉइंट जो आपको जानने की जरूरत है, सबसे पहला पॉइंट ये होता है कि ये होता है अनस्किल्ड वर्क, ठीक है। अनस्किल्ड वर्क मतलब किसी भी काम को, जैसे एक इंजीनियर होता है, इंजीनियर का एक स्पेसिफिक स्पेसिफिक फील्ड रहता है कि हाँ ठीक है वो ये काम कर सकता है, वो मशीन के साथ खेल के वो कुछ भी बना सकता है, ठीक है। एक मिस्त्री की जो रहती है, मिस्त्री को मान लीजिए जो घर बनाता है उसकी स्पेशलिस्ट रहती है, स्पेशलिटी रहती है कि वो ईंटा जोड़ के घर बनाता है, ठीक है। उसके लिए टेक्निक चाहिए, स्किल चाहिए, जानना चाहिए हमको कितना सीमेंट मिलाना है, कितना बालू मिलाना है, पानी मिलाना है, ये सब चीज जानना चाहिए। तो ये सब आते हैं स्किल्ड वर्क में। तो वो सब काम नहीं, अनस्किल्ड वर्क, अनस्किल्ड वर्क जैसे कि सीमेंट उठा के लेके जाना, बालू उठा के ले जाना, और ये सब में कोई टैलेंट या किसी भी चीज की स्किल की जरूरत नहीं होती है। तो इस टाइप के वर्क होते हैं, ठीक है। कितने दिन के लिए रहते हैं कोई पूछता है आपसे, तो ये आप बोलोगे सीधा भैया 100 दिन के लिए रहता है, ठीक है। 100 दिन के लिए रहता है, ये भी बात क्लियर हो गई अपने को।
और किसको मिलता है वो भी जानना चाहिए आपको। तो उसको करने के लिए अपने पास ये होना चाहिए कि फैमिली का जो मेंबर है, कोई भी एक मेंबर जो कि 18 साल से ऊपर का हो, एडल्ट हो, ठीक है, उसको मिलता है प्लस एक ही, मतलब वन पर्सन पर फैमिली, एक फैमिली से एक ही आदमी को मिलेगा। ऐसा नहीं कि बाप भी कर रहा है बेटा भी कर रहा है, सबको नहीं मिलना है, सिर्फ एक इंसान को ही मिलेगा। बातें क्लियर हो गई यहाँ तक? ये चीज होता है, ठीक है। अब इसमें बात ये आ जाती है कि मनरेगा का जो फंड अलॉट होता है ना, वो पहले जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट से स्टेट गवर्नमेंट पे, स्टेट गवर्नमेंट से जाएगा पंचायत में, पंचायत से फिर जाता है वर्कर के पास, ठीक है, पंचायत से जाता है वर्कर के पास। तो क्या होता है, अगर सेंटर इसको 100% दे रही है या मान लीजिए 100 रुपए दे रही है, तो वर्कर के पहुँचते पहुँचते ना मात्र 20 रुपए बच जाता है। फाइनेंशियल इंक्लूजन नहीं हो पाता, आखिरी तक पैसा नहीं पहुँच पाता है। ये क्या है, ऊपर के जो टॉप के जो 20% लोग हैं, इन्हीं के पास लगभग लगभग इंडिया की 80% वेल्थ है वो जमा है, ठीक है। और जो बाकी के नीचे वाले हो गए, बाकी के जो 80% हो जाते हैं, उनके पास मात्र 20% पैसा है। तो हर किसी के पास इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो पैसे का, रिसोर्सेस का और मनी का, उसी चीज को अपन कहते हैं फाइनेंशियल इंक्लूजन। बातें क्लियर हो गई? इसका एक एग्जांपल देते हैं कि कैसे सरकार ने कोशिश की थी इसको करने के लिए, ठीक है, देखते हैं। चलिए, इसको करने के लिए अपन जो पहली चीज देखेंगे वो अपन देखेंगे कि जन धन योजना, जन धन योजना क्या थी, ठीक है। अपन देखते हैं जन धन योजना ये क्या थी। जन धन योजना के अंतर्गत बोला गया था, बहुत ही प्यार से समझिएगा, बहुत आसान चीज है, आप कॉन्सेप्ट पकड़ के चलिए, आपसे हर चीज होगा, ठीक है। इसके अंदर बोला गया था कि एक अकाउंट जो होगा वो पर फैमिली को मिलेगा, मतलब चार लोगों की फैमिली है तो उसमें एक अकाउंट होगा, ठीक है, जनधन योजना का एक अकाउंट होगा। इसके अंदर अंदर चीजें क्या आती है, इसके अंदर चीजें आती है कि इस अकाउंट के साथ उनको एक लाख का एक्सीडेंटल इंश्योरेंस मिलता है, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस जो है वो मिलता था। एक्सीडेंटल मतलब एक्सीडेंट यदि होता है तो उस केस में उनको पैसा दिया जाएगा, जितना क्षति हुई है, जितना डैमेज हुआ है उसके अकॉर्डिंग पे दिया जाएगा। बातें क्लियर है यहाँ तक? जैसे हाथ टूटा है या हाथ कट गया है तो उसके लिए पचास हजार दे दिए, एक हाथ एक पैर गया तो उसके लिए फिर सत्तर हजार रुपए दे दिए, इस टाइप का होता है। अब बात आती है कि ये देता कौन है, ये देता है एल I C.
ठीक है, एलआईसी देता है। बातें क्लियर यहाँ तक? अब दूसरी चीज आती है कि इनके साथ साथ क्या मिलता है, तो इसके साथ साथ एक चीज ये मिलता है कि पाँच हजार रुपए का जो है वो मिलता है ओवरड्राफ्ट। अब ये एक नया टर्म हो जाता है, ओवरड्राफ्ट क्या होता है? ओवरड्राफ्ट आप समझ लीजिए ये चीज कि अगर आपका अकाउंट है ये, ठीक है, आपका क्रेडिट हिस्ट्री अच्छा है कि मतलब आप हर महीने उसमें दो सौ तीन सौ रुपए हर महीने जमा करवाते रहते हो और आपने कुछ लोन लिया है तो वो भी आपने वापस कर दिया उसको, ठीक है, ये चीज होता है। तो अगर आपके अकाउंट में मान लीजिए जीरो रुपीस है, ठीक है, एक रुपए भी नहीं है, फिर भी अगर आप एटीएम लेके जाओगे और अकाउंट से निकालोगे, ठीक है, अकाउंट से अगर आप निकालोगे तो आपको पाँच हजार तक का लिमिट रहता है कि हाँ भाई जीरो बैलेंस पे भी आप पाँच हजार रुपए तक निकाल सकते हो वहाँ से, ठीक है। क्लियर हो गया ये चीज, ये हो गया। इसके बाद साथ में एक और चीज क्या मिलता है इनको, रुपे कार्ड। रुपे कार्ड क्या होता है? रुपे कार्ड है एटीएम कार्ड बोल लीजिए या डेबिट कार्ड बोल लीजिए, ठीक है, एटीएम कार्ड होता है ये रुपे कार्ड, ठीक है। ये कौन देता है? एनपीसीआई। एनपीसीआई का एनपीसीआई क्या होता है? National payment corporation of India. इससे ज्यादा जानने की जरूरत नहीं है आपको, बस ये जान लीजिए national payment corporation of India है जो कि रुपए कार्ड बनाती है, वो इसके साथ में दिया जाता है। अब ये वाला पॉइंट जो है आपको एक लाख का इंश्योरेंस कवर, इसके लिए ना एक कंडीशन होती है। इसके लिए कंडीशन ये होती है कि आपको 45 दिन में, 45 दिन में कम से कम एक बार अपना एटीएम कार्ड यूज करना है। तो एक तो ड्रॉबैक भी हो जाता है, ये है ना, एक तो ड्रॉबैक भी हो जाता है कि भाई गाँव वाला इंसान आसपास में एटीएम नहीं है, वो हर 45 दिन में एक बार कहाँ से यूज करेगा। शहर में चलता है ये सब, क्योंकि हर एक किलोमीटर के अंदर में दो एटीएम आपको मिल जाते हैं, लेकिन गाँव के लिए थोड़ा सा ये दिक्कत हो जाती है। तो जन धन योजना, अब आप इसमें ये चीज समझिए कि ये मतलब कैसे पैसा सेंटर का नीचे तक पहुँच रहा है। एक लाख का उसने इंश्योरेंस कवर दिया, ठीक है, अगर किसी मतलब एक मजदूर है मान लीजिए, किसी कारणवश उसका हाथ पैर या कुछ चीज टूट जाता है तो उस पैसा तो उसके पास पहुँचा ना, उसके घर के गुजारे के लिए वो चीज तो पहुँचा। तो इसी के तरीके से वो जो ऊपर का पैसा है वो नीचे भी जिनके पास कम है उनके पास पैसा पहुँचते जा रहा है। दूसरी बात, पाँच हजार का ओवरड्राफ्ट दे रहा है आपको, वो एक तरीके से लोन टाइप का दे रहा है, उसको आपको कुछ समय के बाद वापस करना पड़ता है, लेकिन इंस्टेंट के लिए उसका काम हो गया। किसान अगर यूज करता है वो चीज तो किसान क्या देख रहे हो आप कितना आत्महत्या होती है, यही सब कारण तो है, ज्यादा पैसा नहीं होता है लेकिन उनके पास पैसा हो ही नहीं पाता इंस्टेंट के लिए, इसीलिए वो आत्महत्या करते हैं। तो ये जो है ना एक तो हेल्प की तरह दी जाती है कि वो तुरंत वहाँ पे उसको पैसा को निकाल ले, फिर रोटेट कर करके उसके बाद घुमा घुमा के पैसा को वो वापस जमा कर ले, ठीक है। ये बहुत बड़ी काम होती है, मैनेजमेंट कहलाता है, ठीक है। बातें क्लियर हो गई यहाँ तक? पैसे को जो घुमाना रहता है उसको कहते हैं मैनेजमेंट। बस यहाँ तक आपको जानना था, अगले टॉपिक पे बढ़ते हैं।
आपको मैं यहाँ पे अब जो चीज बताने वाला हूँ वो है पीएसएल के बारे में। पीएसएल क्या होता है? पीएसएल का फुल फॉर्म होता है priority sector lending. Priority sector lending, ठीक है, समझ में आ गया। प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का मतलब क्या होता है? देखो, ये एक बैंक है, मान लीजिए एसबीआई है, इसके तरीके से ये एसबीआई भी हो सकता है, ये आपका स्मॉल बैंक्स भी हो सकते हैं, ये आपके कोऑपरेटिव बैंक्स भी हो सकते हैं। कोऑपरेटिव बैंक वगैरह खैर उसी मैटर के लिए बना रहता है, वो मैं आपको समझाऊँगा क्या मैटर है। इनको क्या क्या कहा जाता है ना कि यदि आपके पास 100 करोड़ है, 100 करोड़ हम इकोनॉमी की भाषा में ना इसको एनडीटीएल बोलते हैं, net demand and time liability, NDTL. आपको मैंने बताया था पहले ये चीज, ठीक है। अगर एसबीआई के पास 100 करोड़ रुपए है तो उसमें से इनको फिक्स कर दिया जाता है कि भैया 40% जो है आप पीएसएल में दोगे, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के लिए दोगे। अब प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में क्या क्या चीजें आती है? एग्रीकल्चर आ गया आपका, ठीक है। दूसरी चीज आ जाती है medium small and sorry micro small and medium enterprises. ये सब जो मतलब छोटी छोटी चीजें ना जिनको सरकार उठाना चाहती है, तो इन सेक्टर के लिए 40% फिक्स कर दिया जाता है। मतलब इस 100 करोड़ में से जो 40 करोड़ की लोन है वो किनको मिलेगा? प्रायोरिटी सेक्टर वाले को ही मिलेगा। मतलब एग्रीकल्चर वाले को मिल गया, एमएसएमई वाले को मिल गया, इन सबको मिल गया, ठीक है। यही चीज होता है पीएसएल, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया आपको। चलिए इसके बाद का जो मैं आपको कॉन्सेप्ट बताता हूँ, schedule commercial bank, payments bank और स्मॉल बैंक, इनमें अंतर क्या होता है वो देखेंगे। नॉर्मल बैंक मैंने आपको बता दिया था कि नॉर्मल बैंक जो होता है वो तो हर जगह काम, मतलब हर जगह होता है। वो गुजरात में भी होगा, महाराष्ट्र में भी होगा, छत्तीसगढ़ में भी होगा, मध्य प्रदेश में भी होगा, ठीक है। उसके ब्रांचेस हर जगह होते हैं। अपन जो बात करेंगे वो अपन बात करेंगे किसके बारे में? स्मॉल बैंक के बारे में, ठीक है। स्मॉल बैंक क्या होता है? आपको नाम से ही क्लियर होगा कि बैंक ही है, बस ये छोटे रूप का बैंक है, ठीक है। अब छोटे रूप का बैंक है तो सबसे पहले चीज मेरे को ये चीज जानना पड़ेगा कि भैया छोटे रूप का बैंक है तो वो किस किस जगह में होगा। तो एकदम स्मॉल एरिया में ही कन्फाइंड रहता है, मतलब एक स्टेट है तो एक स्टेट के अंदर में ही रहेगा वो चीज, ठीक है। तो इसका सबसे पहला पॉइंट जो आ जाता है वो होता है स्मॉल एरिया में कन्फाइंड रहता है, ठीक है। स्मॉल एरिया मतलब छोटे जगह में कन्फाइंड रहता है, ठीक है। क्लियर हो गया आपको बातें। इसके जो ब्रांचेस रहेंगे वो कैसे होते हैं?
पर हज़ार या पंद्रह सौ लोगों के बीच में रहता है, ठीक है? पंद्रह सौ की जो पॉपुलेशन आसपास गाँव में रहती है ना, उनके बीच में एक तो बैंक रहता है। दूसरी चीज़ यह होती है कि उसमें मतलब जो मैक्सिमम एरिया रहता है, पाँच किलोमीटर का रेडियस के अंदर में एक बैंक होना चाहिए, एक ब्रांच होना चाहिए, ये चीज़ होता है, ठीक है, स्मॉल बैंक का। अब इकोनॉमी के लिए अपने को जो जानने की ज़रूरत है वो ये है कि इसमें स्टार्ट करने के लिए कितना होना चाहिए, मिनिमम पेड अप कैपिटल, मतलब उसको शुरू होने के लिए कितना पैसा चाहिए। तो बोलोगे आप भैया उसको शुरू होने के लिए 200 करोड़ रुपए मिनिमम चाहिए। और यही अगर अपन शेड्यूल कमर्शियल बैंक यानी कि एसबीआई, एसबीआई जैसे की बात करते हैं, इस टाइप की बड़े बड़ी बैंक खोलनी है तो उसके लिए अपने को मिनिमम पेड अप कैपिटल चाहिए 500 करोड़, ठीक है। बात क्लियर हो गई यहाँ तक? ये होता है। अब दूसरी चीज ये होती है कि क्या वो सारे चीज कर सकते हैं, जैसे एफडी आरडी लोन चेक वगैरह सब करवा सकते हैं क्या वो? बेशक करवा सकते हैं, ठीक है। करंट अकाउंट हो गया, सेविंग्स अकाउंट हो गया, एफडी हो गया, आरडी हो गया, डीडी हो गया, लोन्स हो गया, ये सब वो करवा सकते हैं, ठीक है, ये सब वो करवा सकते हैं, ठीक है। बातें क्लियर हो गई। अब जो सबसे मेन चीज आता है उसको मैं रेड से लिख देता हूं। उसका सबसे मेन चीज ये होता है कि 50% जो है उसका पैसा वो कहाँ जाएगा, पीएसएल में जाएगा, मतलब प्रायोरिटी सेक्टर में ही जाना चाहिए उसका 50% पैसा, ठीक है। बात क्लियर हो गई। और दूसरा जो आता है 25% ब्रांच जो होगा उसका, 25% ब्रांच जो होगा, जैसे उसके मान लीजिए बीस ब्रांच है तो कम से कम पांच ब्रांच, मतलब 25% ब्रांच जो है वो कहाँ पे होना चाहिए, रूरल सेक्टर में होना चाहिए, ठीक है, गांव वाले एरिया में होना चाहिए। बातें क्लियर हो गई यहां तक? बातें क्लियर हो गई। अब अपने को जो इसमें आगे देखना है वो देख लेते हैं। आगे देखना है अपने को पेमेंट्स बैंक के बारे में, ठीक। पेमेंट्स बैंक ये क्लियर हो गया ना आपको, ये चीज समझ में आ गई ना यहाँ तक कि जो आपको जानना तो उतना ही मैं आपको बता रहा हूँ, जरूरत से ज्यादा आपको जानने की जरूरत नहीं है, जो पूछेगा सिर्फ हमको वही जानना है, जरूरत से ज्यादा ज्ञान लेके कुछ नहीं करेंगे अपन, खाली कंफ्यूज होना है, ठीक है। जितना जानना है मैंने आपको बता दिया इसमें। अब बात आती है पेमेंट्स बैंक की, ठीक। पेमेंट बैंक, पेमेंट बैंक आपने देखा होगा पेटीएम के पास भी है, एयरटेल के पास भी है। ये सब जो रहता है ना डिजिटल टाइप के, वो सब आ, मतलब छोटे, बहुत छोटे, स्मॉल बैंक से भी और छोटे होते हैं, उसको कहते हैं पेमेंट बैंक्स, ठीक है। इसमें अपन क्या क्या कर सकते हैं वो देख लेते हैं। अपन इसमें करंट अकाउंट खुलवा सकते हैं, सेविंग्स अकाउंट खुलवा सकते हैं, यहां तक का हो सकता है। और, और यहां तक का ये आपका राइट हो गया। अब सबसे मेन चीज जो आती है, क्या आप उसमें से लोन्स ले सकते हो? तो नहीं, आप उसमें से लोन्स नहीं ले सकते हो। सबसे मेन चीज, आप पेमेंट बैंक से लोन नहीं ले सकते हो, ठीक है। आप क्या कर सकते हो, एफडी कर सकते हो, आरडी कर सकते हो, तो मेरा आंसर रहेगा नहीं, ये भी नहीं कर सकते हम लोग। सिर्फ उसमें अपना पैसा अपन डिपॉजिट करवा सकते हैं, ठीक है। बात क्लियर है यहां तक। अब एक और चीज आता है कि मैक्स बैलेंस जो पर हेड रहेगा, ठीक, एक अकाउंट में जो मैक्सिमम बैलेंस रहेगा वो कितना रहेगा? वो रहेगा एक लाख, ठीक? एक लाख से ज़्यादा किसी भी अकाउंट में बैलेंस नहीं रहेगा। बात क्लियर हो गई यहाँ तक? तो ये चीज़ होती है पेमेंट बैंक्स में। अब दूसरी बात, एक और चीज़, क्या इसमें आप नेट बैंकिंग वगैरह सब कर सकते हो? तो बिल्कुल नेट बैंकिंग वगैरह भी आप कर सकते हो, ठीक है? समझ में आ गया पेमेंट बैंक। अब आपके मन में एक ख्याल आ रहा होगा कि ये अगर आपको लोन नहीं देंगे, खाली डिपॉजिट लेंगे, तो ये अपना काम चलाएँगे कैसे? ये अपना काम चलाएँगे कैसे? तो ये अपना काम चलाने के लिए क्या करते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज वगैरह जो रहती है उसमें इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करते हैं तो इनको क्या है ना, जो ब्याज मिलता है ना वो अराउंड अराउंड ज्यादा मिलता है, आठ परसेंट आसपास मिलता है इनको ब्याज, ठीक है। और जो ये लोग अकाउंट अकाउंट खुलवाते हैं तो ये सब में उनको ज्यादा ब्याज तो देना जाता है, दो से तीन परसेंट आसपास तक का इनको देना पड़ता है ब्याज, ठीक है। बातें क्लियर हो गई। करंट अकाउंट में तो फिर, फिर भी वैसे कुछ नहीं रहता है, ये सेविंग्स अकाउंट्स वगैरह सब में ये चीज रहता है, ठीक है। क्लियर हो गई बातें यहाँ तक आपको? चलिए इसके आगे बढ़ते हैं अपन फिर। इसके बाद में जो अपन बात करेंगे थोड़ी सी सिक्योरिटीज टाइप की बात करेंगे, ठीक है। पोस्ट ऑफिस में क्या-क्या काम रहता है, क्या-क्या चीजें होती है, वो अपन बात करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे टॉपिक ही उसी को उठा के लिख देता हूँ, पोस्ट ऑफिस सर्विस, ठीक है। Post office service, post office में अपन क्या-क्या काम कर सकते थे? पोस्ट ऑफिस में अपने को जो पैसा जमा करना रहता था वो सेविंग्स मतलब अकाउंट टाइप पे ही रहता है। पोस्ट ऑफिस में अपन सेविंग्स कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। दूसरी चीज जो वहाँ पे रहती है वो रहती है केवीपी, फुल फॉर्म किसान विकास पत्र, किसान विकास पत्र। मेन मेरा मोटो जो था यही आपको बताने का था, पोस्ट ऑफिस जो उठाया हूँ मैटर में उसके लिए, ठीक है। ये क्या होता है, एक तरीके से ना सर्टिफिकेट होता है, गवर्नमेंट सर्टिफिकेट। ये सिक्योरिटीज के रूप में काम लिया जा सकता है इसका, ठीक है। बातें क्लियर हो गई। अब आपको मन में आ रहा होगा ख्याल कि भाई किसान विकास पत्र होता किस टाइप का है। किसान विकास पत्र भी गवर्नमेंट सिक्योरिटी टाइप का एक पेपर ही रहता है। यहाँ पे पैसा लिखा रहता है, मान लीजिए हजार रुपए के डिनोमिनेशन में हुआ, आपने इसको पाँच सौ खरीद लिया या जो भी जितना भी खरीद, मान लीजिए आपने इसको पचास सौ खरीद लिया, ठीक है। इसमें इंटरेस्ट भी एक तो दिया रहता है, इंटरेस्ट मान लीजिए लिख दिया है कि आठ परसेंट आसपास है, इस टाइप का कुछ कुछ लिखा रहता है, ठीक है। अब इसका जो पॉइंट है वो आप देख लीजिए। किसान विकास पत्र का सबसे बड़ी चीज ये होती है कि आठ साल चार महीने, ठीक है, आठ साल चार महीने में जो आपका पैसा है वो डबल हो जाता है, सबसे मेन चीज, ठीक है। आठ साल चार महीने में वो डबल हो जाता है। इसमें कहीं भी नाम नहीं लिखा होता, ध्यान रखिएगा, आपका जो खरीदने वाले का है वो नाम नहीं लिखा रहता है। अब नाम नहीं लिखा रहता है तो आपको क्या जानना है, इसमें नाम नहीं लिखने का सबसे बड़ा रीजन है कि ये है ट्रांसफरेबल, मतलब आप इसको ट्रांसफर कर सकते हो। जैसे मान लीजिए मैंने खरीदा, ठीक है, मैंने पाँच हजार का खरीदा, अब मुझे इंस्टेंट में चाहिए था, मैं जाके पोस्ट ऑफिस को दे नहीं सकता ना भाई कि आप मुझे मेरा पैसा वापस करो, आपने तो एक टाइम के लिए लिया हुआ है, मैच्योरिटी के लिए। मैंने किसी तीसरे इंसान को पैंतालीस सौ में बेच दिया कि भाई आप आठ साल चार महीने बाद उसको ले लीजिएगा, तो वो आठ साल चार महीने तक वेट करता है, उसके बाद अगर वो पैसा लेगा तो वो मेरे से पोस्ट ऑफिस वाला ये नहीं पूछेगा कि सर कोई और लेके गया था, कोई और लेके आ रहा है, मैं पैसा नहीं दूंगा, ऐसा नहीं हो सकता, उसको पैसा देना पड़ेगा। जिसके पास में ये है, आ, ये सर्टिफिकेट दिया हुआ है, उसको पैसा देना पड़ेगा, मतलब पैसा देना पड़ेगा। यही होता है किसान विकास पत्र। ये चीज मेरे को आपको बताना था, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आज का एक टॉपिक जो था वो लगभग लगभग कंप्लीट हो गया है। तो जितना चीज हमको बैंकिंग में जानना था, ठीक है, बैंकिंग सेक्टर में जो चीज भी हमको जानना था वो हमने कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। कल से अपन जो है वो इकोनॉमी के दूसरे पार्ट्स पे अपन बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं कल के LECTURE के साथ। आज मैं यहीं पे समाप्त करता हूं अपना LECTURE को। उम्मीद करता हूं आपको मजा आया होगा, अच्छा लगा होगा। तो चलिए फिर कल मिलते हैं, धन्यवाद।